ऐसी बात कही कि मैं सर्मिन्दा हो गया। क्या हुआ बेटा। का साथियों नहीं हम से कहा कि हम लोग अच्छे कपड़े पहिंड के आते हैं और तुम अमीर उद मौमिनीन के लड़के हो करके इसे कपड़ा पहिंड के आते हो। जब तक आप नया कपड़ा नहीं बनवाओगे मैं पढ़ने नहीं जाओं। तो हदरत अमर ने अपने नौकर को बुलाया और नौकर से कहा तुम बैतिल्माल चले जाओ। या खादिम उदह भीला बैतिल्माल। आए खादिम तुम बैतिल्माल यानि बैंक चले जाओ। वकुल खादिन बैतिल्माले और बैंक के मनीजर से जागे कह दो। वो मेरे नाम पर चार रूपिया कर्जा दे दे। वकुल मा यक्दी शाहरी जब मेरा महीना पूरा होगा तो मेरी तंखा से वो चार रूपिया काट लेंगे ताकि मैं अपने लड़के का कपड़ा बनवा दू ये सहाबा की सादा जिन्दगी थी अमीर मुमिनी इंत्यानी परधान मंतरी पूरी दुनिया के लेकिन गुरुबत का अलम ये कि चार रूपिया घर में नहीं निकला का जाके बैंक के मनीजर से कहे दो कि वो चार रूपिया करजा दे दे जब मेरा महीना पूरा होगा तो मेरी तंखा से काट लेंगे वो नौ कर गया बैंक और बताया तो बैंक मनीजर ने कहा जाके उमर से कहे दो कि इस महीने के पूरी होने तक अपने जिन्दगी की जमानत लिखके दे दे कि महीना पुरा होगा तनखा से काटे होगा जाके लिखवा लाओ कि महीना जब तक पूरा नहीं होगा उनको मौत नहीं आए मैं दे दूँ या मुमिनों का माल है बैतुल माल में और दे दूँ वो पहले मर जाए तो ये कौन पैसला के देगा जाके कह दो किस महीना के मुकमल होने तक जिन्दगी की जमान लिखे दे वो नौकर वापस आया हदरत उमर ने कहला है का हुदूर आप से वो कह रहे हैं कि इस महीने के मुकमल होने तक जिन्दगी की जमानत लिखे आप दे दे तो हदरत उमर रो पड़े और रो करके अपने बेटे अब्दुल्ला के सर पे हाथ रखा फरमाया बेटा अब्दुल्ला जाओ पढ़ो अब्दुल्ला जिन्दगी देगा महीना पूरा होगा तन्खा मिलेगी तो बेटा तुमारा कपड़ा बनेगा बैंका मनीजर मुझसे पूरे महीने की जिन्दगी की जमानत मांग रहा है बेटा मैं तो एक लम्हे की भी जमानत नहीं दे पाऊंगा खुदा जाने किस वक्त बुलावा आ जाए ये सहाबत है कि उनके जहनों में मौत हर वक्त गुंजा करती थी इसलिए वो गुनाओं से बच्चते थे ऐसे लोगो मौत का तसवूर करो और जब मौत का तसवूर हम करेंगे तो इंशालले हमसे गुना नहीं होगा चार चीज़ें जिसको दी गें उसको दुनिया आखरत दोनों बेहतर दे दे गए चार चीज़ें जिसको मिल गए नमबर एक पर दुन शाकिरुन शुक्र अदा करने वाला दिल अपने बाप का शुक्र अदा करो अपने इमा का शुक्र अदा करो जो तुम पर इसान कर दे उसका शुक्र या अदा करो पुरान हकेम में अदा करो अपने माबाप का शुक्र या अदा करो शुक्र अदा करो अपने मुहसिन का गल्बे साकिर जिसको मिल जाए शुक्र अदा करने वाला दिल नभी फरमाते हूं उसकी दुनिया भी कामियाब है आखरत भी कामियाब अल्लाह का शुक्र है कि पांचो टाइम की नमास पुड़ो और माबाप का शुक्रिया है कि उनको खुश रख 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 उनकी खिद्मत कर रख लेकिन आज नहीं हो पाता मदीने मनवरा के गरीब एक मुसल्मान थे बीमार हुए तो उन्होंने मिन्नत मानी या अल्ला मुझे शिफ़ दे तो इनी नदरतु अन्वकबला कबतल काबा कहते मैंने मिन्नत माने कि मैं काबा की चौकर चूमूँगा अल्ला ने शिफ़ दे दिया मिन्नत ऐसी मांगना चाहिए कभी दो रकाद की नियत माओ दो रकाद नमाज की मिन्नत मान लो मेरा पुला काम बंजाये तो दो रकात नमाद नफल पढ़ूंगा कभी ये मिन्नत मान लो या लो मेरा काम फुला पंजाये मुझे बीमारी से शिफा दे दे तो मैं गुरान हेकीम के पांच पारे थिलावत करूंगा मिन्नते मानों जैसे हसना एंद करीम एंद हसन हुसाइन बिमार हुए थे तो अधरत फात्मा ने मिन्नत मानी थी या आल्ला मेरे दोनों बच्चों को शिफा दे दे तो मैं तीन रोजे रख़ूंगी ऐसे उन्होंने मिन्नत मानी ठीक हो गए अब मदिना है भजूर से बस्छा पूछने लगे किया आल्ला या एल्ला कि रसूल मैंने मिन्नत मानी थी ठीक हो जाओ तो काभ़ की छोकर चुमगा तो कहा जाओ पूरी करो मिन्नत काभ़ मैं नहीं जा पाओ मेरे पास पैसे नहीं है कि मैं सवारी से मक्का जाओं और ना मेरे बदन में ताक्त देगी पैदल जाओं मैं मक्का जा नहीं सकता तब हुदूर्द ने फर्माया था इरजी इला बाइतिका तुम अपने घर वापच चले जाओ वकबिल गदम अम्मिका और अपने घर में जाकर अपने मैं के दोनों पैरों को चूम लो, अल्ला ताला तो मैं काबा की चोकट के चूमने का सवाब बता फरमायेगा मागा ख़दम चूमो तो गोया काबा की चोकट चूम लेकिन कोई मा की ख़दम चूमता है पीर साहिब पैर चूमे खातिय большой परिशान आता है कहीं है कुरान हदीस में न कहीं कुरान में हैं न कहीं हदीस में हैं कि पीर का पैर चुमों पीर का पैर चुमना कहीं नहीं लिखा है तो उसके लिए हम परिशान हैं और मा का पैर चुमना हदीस से थावित है उस पैर को हम कभी नहीं चुमते हैं Allah के रसूल ﷺ ने फर्माया इन्ना बन अबवाबु जन्ना बेशक बाब तुम्हारा जन्नत के दर्वादों में से एक दर्वादा है उसको रादी कर लो जन्नत तुमको मिल जाए कहीं है हदीश में कि पीर तुम्हारा जन्नती दर्वादा है पीर जन्नत का दर्वादा नहीं है कहीं नहीं लिखा कि पीर तुम्हारा जन्नत का दर्वादा है लेकिन तुम्हारे बाप को अल्ला के नभी ने फर्माया वो तुम्हारे जन्नत का दर्वादा है मा के पेरों की नीचे जन्नत है हदरते जाबिर फर्माते मदीने मनवरा से मुझा एहदीन के एक काफिला निकला तो फर्माते मैं नभी करीम की बारगा में आया मैंने कास तशीरू का नग्दू या रसूल अल्लाः अल्लाः की रसूल मैं आप से इजादा लेने आया हो कि मैं भी अल्लाः की रहा में जंग लड़ूंगा तो सरकार ने फर्माया थे या